जहां एक ओर सरकार तीन तलाग पर बिल पास करवाने की कोचिश में लगी है तो वहीं मद्यपरदेश के इंदोर से एक तलाग का मामला सामने आया है जिसमें अलीना नाम की मुसलिम महिला का आरोप है कि उसके पती ने उसे 100 रुपे के स्ताम पेपर पर तलाग नामा भेजा ह पीडित महिला ने इस तलाग को अपने पती का एक तरफा फैसला बताते हुए इसे मानने से इंकार कर दिया है महिला ने मामले की शिकायत पुलिस में की है तक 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 के और सडनली एक दिन घर से गायब हो गया है और दस दिन बाद उन्होंने जो है मुझे तलाग क्लिक बेज दिया और उनके family वालों को सबको पता है कि वो कहां पर हैं, किदर रह रहे हैं, कहां हैं इस समय मुझे कुछ भी नहीं पता, उनके phone बंद आ रहे हैं, मैं उनको contact करने की कुशिश कर रही हूँ मैं कहीं से भी उनको contact नहीं कर पा रही हूँ और उनके घरवाले मुझे बोल रहे हैं कि हमें कुछ नहीं पता है जबकि उनके घरवालों के कंटिनियूस लिए उनसे कॉल पर बात हो रही है ये चीज पुलिस रिकॉर्ड में आ चुकी है वहीं इस मामले में पुलिस का कहना है कि मामले की जाज करेंगे और जरूरत पढ़ने पर काउंसिलिंग भी करेंगे अभी उसनके रिकॉर्ड में फैपर सामिल नहीं की है में इलीना क्या काम करती हैं में मोंबई में काम करती थी के लिए करती थी और क्या मुलते उसकी फैमिली उन्होंने अपना फैमिली के अगेंस साधी की थी तो इसलिए उनके उनको उसकी ससुदाल पक्ष के लोग टॉर्चर करते हैं अभी ऐसा उन्होंने नहीं बताया कि ट्रपल तलाग दिया है लेकिन उन्होंने यह काई कि मुझे पेपर पे तलाग के पेपर वेजें मेरी हस्बंड ने जब वो डोकुमेंट सामन करेंगी तो उनके डोकुमेंट का नरी सीज करके बताया जाएंगे कि वह किस टैप का अब इसे राजसवा में पेश किया जाएगा सुप्रीम कोट ने लगातार तीन बार तलाग बोलकर वैवाहिक संबंद खत्म किया जाने की तीन दलाग प्रथा को 22 अगस्ट 2017 को असमवैदानिक गोशत कर दिया था इंदोर से धर्मेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट